सो यह आपका Venn Diagram है ठीक है सो Venn Diagram का मैं थोटा सा आपको पहले basic overview बता जिता हूँ उसके बाद हम लोग जो है start करते है Venn Diagram को हाँ हाँ I am not saying कि 2 plus 2 plus 3 ही होगा मैं ज़स यह बता रहा हूँ कि कोई भी एक floor पे 2 होगे पिर दूसरे floor पे भी आपका 2 हो सकता है और तीसरे पे 3 होगा ठीक है that is not कि आपका 2 plus 2 plus 3 ही होगा 2 plus 3 plus 2 भी हो सकता है 3 2 2 भी हो सकता है मैं ज़स आपको नंबर बता रहा था ठीक है सो देखे मैं पहले Venn Diagram का आपको थोटा सा यहाँ पे जो है basic discuss करता हूँ उसके बाद हम लोग चलते हैं सबसे पहली चीज़ हमारे पास 2 Venn Diagram के आपके question आ सकते हैं 2 set वाले जो होते हैं तो 2 set वाले में आपके पास क्या होगा इदर independent set हो सकता है independent set का मतलब क्या होगा कि दोनों जो circle होंगे इस तरह से उनमें कोई intersection नहीं होगा ठीक है so these are what independent set ठीक है जैसे मालों कि कुछ लोग जो है वो coffee पीते हैं ठीक है और कुछ लोग tea पीते हैं but none of them are like drinking both so ऐसा भी अगर आपको बोल देता है but अगर independent set है तो आपका कोई भी intersection नहीं होगा but जो generally आपको देखने को मिलता है वो इस तरह का होता है ठीक है कि आपका एक set होगा coffee का for example some people are preferring this coffee and some people are preferring this tea और कुछ लोग जो होंगे वो क्या करेंगे दोनों आपके पीते हैं ठीक है तो ये दोनों जो आपका common वाला part होगा that will be this one या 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 new dreams this is the maths part because हमने कल बोला था कि Venn diagram will be doing so मैं थोड़ा सा एक बार basic आपको discuss कर देता हूँ I think आप लोगों को बहुत लोगों को पता होगा but जिननको नहीं पता है उनके लिए जस सोड़ा सा देख लिजे so this is the common part which is both tea and coffee okay अच्छा इसमें एक चीज़ और है कि ये जो portion है ये क्या बता रहा है जैसे और ये वाला portion क्या बता रहा है तो मैं इस वाले portion को A बोल देता हूँ जो देखो ये वाला portion A कौन सा है यहां से यहां तक ठीक है this portion is A okay this portion is B for example and इस common वाले part को मैं C से represent करता हूँ okay then A plus C plus B जो होगा वो क्या होगा total total number of people okay total number of people के एक पल होगा अगर ये बोला गया है कि जितने भी लोग है सभी लोग कोई ना कोई drink पीते हैं ठीक है either coffee पीते हैं या फिर tea बोलते हैं और total आपका मालो कि 100 people है they are saying कि 100 people में से at least like all of them either drink coffee और tea मतलब सारे की सारे लोग involved होते हैं ठीक है तो मैं क्या बोलूँगा कि this is equal to 100 so A plus C plus B that is equal to 100 now ऐसा भी हो सकता है कि आपको coffee पीने वाले total लोग जो है that is A plus C जो होगा A plus C आपको क्या बताएगा कि total coffee पीने वाले लोग कितने हैं ठीक है अच्छा B plus C क्या बताएगा आपको B plus C बताएगा total T पीने वाले कितने लोग है और c क्या बताएगा आपको कि both tea and coffee पीने वाले कितने हैं ठीक है ये चीज़ सबको समझ आती है ये वाला तो मतलब two variable वाला होता है वो तो सभी लोगों को I think clear रहता है ठीक है so ये तो बहुत simple था कि हमने area बता दिया अच्छा अब ये a क्या represent करता है यहाँ और b क्या represent करता है क्योंकि हमने a plus c, b plus c, c तो देख लिया what is a representing तो a हमें क्या बता रहा है देखो a में आपका कहीं पे भी touch हो रहा है आपका tea वाला part नहीं हो रहा है so a is representing only coffee कि वो लोग जो बस coffee prefer करते है tea prefer नहीं करते तो only coffee हो जाएगा and what will be then b, b will be only tea okay so this is the basic concept जो आपको area अलग-अलग जो है वो क्या represent करता है तो इस तरह से आपको निकालना है okay अच्छा इसमें आपको एक और भी तरीके से वो पूछ सकता है मालो कि यह तो आपको बोले कि total hundred student थे मालो जिस तरह से ठीक है hundred student में मालो कि पचास आपके यहां पर है असी यहां पर है इस तरह से बोल दिया तो अभी मैं just यह random number ले रहा हूँ और आपको यहां पर कुछ number place करने पढ़ेंगे solve करके हमारे पास आ जाएगा number ठीक है तो वो आपका बहुत असान रहेगा बट कभी कभी क्या होगा कि total student ना देखे वो आपको क्या बोलेंगे कि इसमें hundred student हैं आपके पास उसमें से जो है मालो की 30 boys हैं और मालो 70 आपके girls हैं इस तरह से बोल देंगे तब आप लोग क्या बनाओगे तो आपको boys का अलग बनाना पड़ सकता है because generally अगर आप देखो कि तो boys और girls का हम लोग अलग-अलग बनाता है दो variable का जब होता है मैं दो variable की बात कर दो हूँ अभी three variable पर आएंगे हम लोग but आप लोग दोनों का अलग-अलग मत बनाना because exam में उतना time नहीं रहेगा आपके लिए तो मैं आपको एक short cup बता देता हूँ जो आप लोग use कीजेगा जब भी अगर आपके पस दो variable आता है दो variable के साथ-साथ आपके पस boys and girls दोनों दे दिया जाए या फिर male employees female employees बोल दिया जाए या दो department के अंदर जो बोल दिया जाए ठीक है so कि दो department वाले लोग है और आपके tea और coffee पीते है ठीक है so अगर उस तरह का होगा तो आप हमेशा बना तो लोग इस तरह सही ठीक है this is your coffee ठीक है and this is your tea okay now since मुझे क्या करना है कि boys को भी इसी van diagram में करना चाहता हूं तो I'll make a line like this here ठीक है इसके उपर जो भी आपका part होगा that is this this and this this will represent the boys और इसके नीचे वाला जो part होगा that will represent the girls ठीक है कोई offense मतले ना कि मैंने नीचे girls को बनाया और उपर boys को बनाया कोई भी आपका उपर हो सकता है वो आपकी मर्जी है now मैं यहाँ पर अब यह जो portion है यह वाला portion मुझे क्या बताएगा because मैंने दोनों portion को divide कर दिया है दो part में so this is representing what जैसे मालो कि अगर मैं इसको 1,2,3 करके नाम दे देता हूं आपको बता देता हूं कि क्या क्या represent होगा ठीक है so this is for example 1,2,3,4,5,6 so 1 यहाँ पर क्या represent करेगा कि boys liking only coffee ठीक है boys क्योंकि हमने उपर क्या लगा है boys क्यों रखा है तो यह जो 1 part है यह हमें क्या बताएगा boys who are liking only coffee now 3 हमें क्या बताएगा तो boys liking only tea और 2 क्या बताएगा तो boys liking both ठीक है similarly अगर मैं 4,5,6 की बात करूँ तो this will be girls ठीक है liking coffee मैं आपको 3 variable वाले भी बताता हूं एक second ज़िए मैं इसको एक बार explain कर लो and we'll come back to the 3 variables one also उसमें भी मैं आपको बताऊँगे कि how you can like और उसका question भी आपको मैं करवाँगा जिस तरह का कि उसमें split करके हम लोग एक ही when diagram में कैसे दो चीजों को use करेंगे वो आज हम जरूर सीखेंगे ठीक है और ये क्या हो जाएगा कि girls liking tea and this is girls liking both ठीक है और इसका हम लोग अभी question भी कर लेते है girls liking both basically ठीक है ये समझ आया सब लोगों को बताईए अगर ये समझ आ गया तो मैं इसका एक application अभी आपको तुरंद करवा देता हूँ जिससे कि आपको एकदम अच्छे से crystal clear हो जाए कि how we have to use उसके बाद हम लोग three variable पे समझ देंगे ठीक है पहले बताईए ये अगर सबको clear है तो जो भी चीज़े मैंने बताईए जो जो area बताईए कि a क्या represent करता है b क्या represent करता है c क्या represent करता है ठीक है ये सारी चीज़े अगर clear है तो मैं आगे बढ़ता हूँ पहले confirm किजिए okay very good so इसका screenshot लेकर रख लिजिए आप लोग जिसे की मतलब आपको revise करने में अगर मालो exam से एक दिन पहले आपको देखना है तो you can like revise it okay now move to the questions जो इसका एक question है so this is the question इसको करके बताईए मैंने एक ही question इसमें लिया है मतलब यह calculate है आपका और यह pre में आपको पूछ सकते है इसमें 5 आपके question होगे ठीक है so 5 question में अगर होगा तो कैसे आप इसको starting में बहुत जल्दी से कर सकते हो और एक ही आपका van diagram में दोनों काम हो जाएगा so कीज़े मीनु that I'll also discuss कि what how we basically talk about neither nor wala case मैं बता दो मैं बताता हूँ आओंगा उस पर पहले इसको कर लेते हैं हम वो भी बता दोगा मैं आपको okay what is the answer answer क्या रहे आप रोको को बताईए 6 by 37 no 6 by 37 is incorrect विकाष 40 percent exact आ रहे क्या if exactly 40 percent then you are getting then that is incorrect exactly 40 percent नहीं आता है आप लोग approx बता रहे हो क्या मतलब approx 40 बता रहे हो ना 40 approx okay 41 आपको आ रहा है चल यह ठीक है मैं मैं देखता हूँ क्यूंकि exactly आपका 40 percent नहीं आता है देखते हैं ठीक है approximately भी रखेंगे तो कितना थोड़ा सा कम आता है 40 से सो देखें यहां पर क्या बोला गया कि in a class of 80 students okay so total 80 students are there the boys and girls are in the ratio 3 is to 5 okay so यह तो हम बहुत जल्दी से हम लोग बोल सकते हैं कि 3 is to 5 है so total 8 part is there so 8 part is 80 so one part will be 10 so इसका मतलब girls कितने हो जाएंगे 30 हो जाएंगे and boys will be 50 okay so और क्या बोला कि the students can speak only Hindi और only English और both the both Hindi English right so यह आपका statement जो है यह देना बहुत important है इसका मतलब इससे मुझे एक चीज़ क्लियर होती है कि ऐसा total जो आपके पास 80 student है ऐसे कोई भी student नहीं है जो आपके दोनों नहीं पढ़ते होगे ठीक है मतलब आइदर वो Hindi नहीं पढ़त है ठीक है so हमारे पास क्या था कि मालो हमने बोला कि दो जब variable होगा और हमारे पास दो चीज़े आगर होंगी तो इस तरह से बना के चलते है ठीक है so this is for example Hindi and this is English right अच्छा ठीक है और उपर वाला पार्ट मैंने क्या बोला कि this is boys और इसको हम लोग girls लेके चलते हैं ठीक है so boys कितना है total आपके पास 50 है and girls कितना है 30 है right अच्छा या 15 by 38 that will be the correct answer very good 39.4 आपका प्रहक्स आंसर आएगा now यहां तक तो हमारे पास वही था number of boys and number of girls who can speak only Hindi is equal and each of them is equal to 40 percent of the total number of girls किक्तले पास तो क्या बोला कि number of boys or number of girls जो only आपके Hindi पढ़ सकते है मतलब यहां पर boys आएगा जो पर हिंदी पढ़ सकते हैं यहां पर girls आएगा क्यों है तो 40 percent of the total number of girls so how many girls are, 30 इसका 40 present कितना होगा 12 so this is also 12 and this part is also 12 now 10 percent of girls can speak both languages so is इसका मतलब यह 3 हो जाएगा, now I know कि girls total कितने है, 30, so यह दोनों 15 अगर है, तो इसका भी answer क्या होगा 15 होगा, तो यह चीज मुझे पता चल गई now, and 58% of the boys can speak only English तो 58% of 50 will be how much, that is equivalent to saying कि 29% of 100, so 29% of the boys can only speak English, तो अगर यह 29 है यह एक blank है और यह 12 है इन दोनों का sum करें, तो मतलब इन तीनों का sum करोगे, तो 50 आना चाहिए, so what is this this is 9, okay, now यह Vendagram तुरंट से बन जाएगा आपका, आप question आपको 5 question पूछे जाएगे, वो आप लोग किल्दी से करोगे, so the number of girls speaking only English, that is 15 is what percent of the boys who speak English, what percent of the boys who speak English बोला है, so only speak English नहीं बोला है मतलब वो पूरा का पूरा English बोल रहा है, so English का पूरा part कौन सा होगा, यह वाला part होगा, ठीक है, this whole part will come in English, so this will be 29 plus 9, that is 38, okay so this is approximately 39.47 ठीक है, so यह हो जाएगा answer समझाया है सभी लोगों को कि how we have to deal with things, जहाँ पे आपके पास single bank diagram में, आप boys and girls को, दोनों को represent कर सकते हो, ठीक है okay, now, अब हम लोग थोड़ा सा इसमें neither nor वाला भी concept देख लेते हैं, ठीक है क्योंकि अभी तक मैंने neither nor नहीं पता है and Minoo was also asking, and this is also something which is very important, so देखो, अब आप लोग neither nor को कैसे करोगे, okay, so neither nor जो है, इसका मतलब क्या होता है, तो I am saying कि जैसे for example, माल लो कि एक आपका city है, उसमें total hundred people are there, okay, and hundred people में से कुछ लोग जो है, वो coffee prefer करते हैं, ठीक है, coffee इसलिए बार-बार यूज़ कर रहा हूं क्योंकि भी ठंड है and कुछ लोग आपके tea prefer करते हैं, ठीक है, और ऐसा आपको नहीं बोला गया, मतलब they are saying कि in a town there are hundred students, okay, और ऐसा नहीं बोला गया कि each of them either prefer coffee or tea, यह line आपको नहीं बोली गई है, ठीक है, या फिर ऐसा नहीं बोला गया कि at least one of the person is preferring this coffee or tea or both, ठीक है ऐसा अगर नहीं बोलता है, इसका मतलब there is a possibility, क्या पता सारे के सारे, ऐसा हो सकता है, कि दोको, एक city के अंदर मैं बात कर रहा हूँ, कि 100 लोग हैं, उसमें से मैं यह कह रहा हूँ, कि कुछ लोग आपके coffee पीते होंगी, कुछ लोग आपके tea पीते होंगी but there is another possibility, कि some people में prefer neither, कोई भी नहीं पीते होंगी, जैसे आपका voting में होता है, कि वो एक party को देगा, या दूसरे party को देगा, but there is also one option, that is none of the above, कि हमें नहीं देना है, so that is neither वाला part, तो यहां पे भी आ सकता है, तो यह कब होगा, जब अगर मैं यह वाला question देखता, यह question में अगर यह line नहीं होती, कि the student can speak only Hindi, only English, और both, तब यहां पे भी वो possibility रहती, कि हाँ, हमारे पास कोई neither वाला बंदा possible हो सकता है, ठीक है, तो जैसे देखो, मैं बोलता हूँ, कि total 100 students are there, इसमें से मैंने बोला कि 80% of the students, 80% of the students are those who are at least liking coffee or tea, so 80% बोला, इसका मतलब क्या होगा, कि 80 लोग जो है, 80 लोग ही क्या करते हैं, coffee, tea या फिर coffee plus tea, दोनों में से पीते हैं, तो बाकि जो 20 लोग होगा है, वो क्या होंगे, neither वाले होंगे, तो इसका diagram किस तरह से बना होगे, ठीक है, इसका diagram आप इस तरह से बना सकते हो, कि this is coffee, okay, this is tea, and this will be 20, okay, यह बाहर 20 होगा, और यह जो पूरा का पूरा area है, this total area will corresponding to the 80 part, ठीक है, जो 80 people बच जाएंगे, इन सबको यह बताएगा 80, और यह बाहर आपका इस तरह से बनाएगा, यह आपका बता रहा है, और बाकी जो बाहर वाले लोग है, that is this area, यह जो बाहर का दिख रहा है, उसमें 20 लोग है, because 20 people are not preferring either coffee or tea, समझाया सभी लोगों को कि नीदर का concept कैसे हम लोग use करते हैं, अच्छा, इसी में एक चीज़ और देखो, मैं थोड़ा सा और detail में चलता हूँ, detail में बता दू न, कि आप लोगों को जिससे की exam में अगर आए, तो at least सभी करने में अच्छी रहोगे, okay, so एक question यह भी पूछा जा सकता है, कि माल लो, कि मैंने बोला, इसी question में आपको यही data दिया, कि total इतने लोग है, और 20 people are there, who are liking this, okay, who are liking neither, and I am asking, what is the number of people, ठीक है, liking either coffee, और tea, ठीक है, so either coffee वो पीते होंगे, या tea पीते होंगे, so either coffee और tea का मतलब क्या हुआ, देखो, neither का मतलब तो यह हो जाएगा, so this is neither part, okay, neither part यह हो जाएगा, अगर either part की बात करें, तो either coffee का मतलब क्या होगा, कि वो only coffee भी पी सकता है, only tea भी पी सकता है, और both भी पी सकता है, right, so either जो part होगा, either part is representing this whole part, यह दोनो जो circle का area है, this is represented by either, okay, तो एक चीज़, यहाँ से मुझे और clear हो गई, कि either के साथ, अगर neither present होगा, ठीक है, तो answer will be what, total, total is hundred, हमेशा ऐसा, इसको याद रखना, ठीक है, exam में आपको माल लो कि, वो either पूछ लेगा, मतलब यह हम लोग निकाल लेंगे, और neither आपको towards the end, पूछ सकता है, ठीक है, so that is also possible, हम वो कर लेंगे, बट यह जीज़ याद रखी, कि either और neither को, हम लोग जब add करते हैं, तो total hundred आता है, which is the total number of people, clear होगा सभी लोगों को, right, ओके, चलिए, मैं एक, इसके उपर एक question आपको देता हूँ, आप लोग जल्दी से बताईएगा उसका answer, okay, let me create the data for you, okay, so, बोल देते हैं कि मालो, कि total आपका जो है, एक city के अंदर, एक city के अंदर, total आपके पास hundred people are there, okay, hundred people are there, now, उसमें से मैं आपको जो data दे रहा हूँ, वो धियान से देखना, ठीक है, 30 people, 30 people like coffee, ठीक है, 30 people is liking coffee, then, what, 50, 50 नहीं, 50 से थोड़ा सा जादा देना पड़ेगा, so, 70 ले लेते हैं, 70 people like tea, okay, और क्यासे बनाएं, रुक हो, मैं मन में तुड़ा सोच लेता हूँ, ठीक है, and कुछ लोग जो हैं, वो बोथ लाइक करता है, people like, बोथ, tea and coffee, वो कितने लोग होंगे, मैं तुड़ा सोच के बनाता हूँ, रुक हो, 20 people, okay, जो आदेगा, यह दिया हुआ है, and I am asking, देखो, यह चीज मुझे देदिया, कि एक city के अंदर, total 100 लोग थे, ठीक है, उसमें से, 30 people are liking coffee, 70 people are liking tea, and 20 people are liking both, ठीक है, यह हमें only नहीं बोला गया है, coffee पूरा का पूरा बोल रहा है, मुझे, पूरा coffee का circle, then they are asking, then find how many people, how many people like neither, ठीक है, इसका answer मुझे जल्दी से बताईए, अगर यह आप लोग कर पाऊगे, तो अभी जो मैंने आपको समझा है, वो सारा का सारा आपको clear हो जाएगा, मिनी मारपल उसके अंदर, common part भी आता है, इधर और के अंदर, 20 is the answer, very good, जिनका 20 आया है, बहुत ही अच्छे, जिनका 10 आ रहा है, गलत है, ठीक है, मनुझ, 40 विकास, इनकरेक्ट, देखो, इसमें क्या करेंगे, अभी हमने थोड़ी वर पहले देखा, कि इधर प्लस निधर क्या होता है, 100 होता है, ठीक है, तो मुझे निधर निकालना है, ठीक है, तो कैसे भी करके, अगर मैं इधर निकाल लूँ, यूँकि इधर मुझे नहीं दिया हुआ है, ठीक है, इधर के रिवार्डिंग लेकिन डेटा दिया है उसने, अगर मैं यहाँ पर देखों, तो देखो, this is coffee, okay, this is coffee, this is tea, okay, so tea वाले कितने हैं, 70 है, ठीक है, coffee वाले कितने हैं, 30 है, अच्छा, और 20 लोग यहाँ पर है, so अगर 20 यहाँ पर है, सोचो यहाँ पर, देखो 20 यहाँ पर है, total मैं 30 बोल रहा हूँ, तो this will be 10, okay, that is 80, so either अगर आपका 80 है, तो हमने पढ़ा था ना, कि either plus neither क्या होता है, 100 होता है, जो मतलब total आपको दिया हुआ है, total 100 है, so अगर यह 80 है, तो यह कितना हो जाएगा, 20 नहीं हो जाएगा, so answer is 20, ठीक है, तो यह आपको realize करना है, अगर mind में भी सोचने की कुशिश करोगे, तो इसलिए मैंने यह जल्दी से question आपको दे दिया, कि थोड़ा सा आपको idea हो जाएगे, कि how we will basically utilize it, okay, clear सभी लोगों को, good evening Rohit, yes, yes, प्रतिक्षा, very good, लेपिका, very good, अच्छा, हम लोग इतना discuss कर रहे हैं, तो एक और मैं बता देता हूँ, जो थोड़ा important है, देखिया, तो आज आपको काफी interesting मज़ा आने वाला है, Venn diagram आप लोगों का पूरा clear करता हूँ, आच्छे से, देखो, either और में both कैसे, देखो, either अगर मैं coffee बोल रहा हूँ न, सिवानी, अगर मैं either coffee बोलता हूँ, तो coffee के अंदर तो both वाला portion भी आता है न, ठीक है, I am not saying कि only coffee, right, so either में पूरा coffee वाला part आएगा, इसलिए हम लोग both वाला part भी consider करते हैं, right, अच्छा, देखो, एक चीज़ समझना, जो मैं question आपको अभी बता रहा हूँ, ठीक है, उसका थोड़ा हम लोग background पहले discuss करते हैं, and then we'll discuss कि वो क्या है basically, देखो, समझो, कि कुछ लोग जाके pre देखे आते हैं, prelims का exam दिया, ठीक है, कुछ लोग prelims देखे आते हैं, prelims clear करते हैं, चलो, मैं tree diagram के हल से बताता हूँ, because that is very easy, so, ये जो है pre-appear वाले student है, ठीक है, pre-appear वाले, pre-appear student, उसको मैं बोल देता हूँ, माल लोग कि 3000 लोग, 3000 लोग जो हैं, वो prelims cover करते हैं, जाके appear करते हैं, अब prelims अगर देखे आ रहे हैं, तो कुछ लोग pass होंगे, कुछ लोग fail होंगे, ठीक है, so, माल लेते हैं कि, 20% of the people failed, ठीक है, then 80% of the people will pass, ठीक है, failure और pass वाला जो है, वो भी थोड़ा देख लेते हैं, यूगि, इसमें भी कई लोगों को doubt होता रहता है, so, prelims is there, total मैंने 3000 बोला, 3000 में से 20% आपके क्या हो जाएंगे, fail हो गए, इसका मतलब 600 fail हो गए, तो 2400 people have passed, यहां तक सब को समझ आता है, अच्छा, अब जो भी pass करते हैं, आप लोग देखिए, जो भी pass करते हैं, उसमें हम क्या बोलते हैं, कि वो जाके means देंगे, ठीक है, और मैं assume कर रहा हूँ, ठीक है, I am assuming कि those who have passed, इसमें कुछ लोग जाके नहीं भी देते हैं, means, मैं यह नहीं मन रहा हूँ कि सारे के सारी लोग जाके, I am assuming कि all of the students who have passed the prelims, क्या लिया है मैंने, कि all pre-cleared student, अभी एकदम दिमाग को खोल के देखना अच्छे से, तब यह आपको समझ आएगा, जो मैं आगे आपको समझाऊँगा, because fail और pass में बहुत लोग confused होते हैं, ठीक है, तो इसको थोटा दिहान से देखेंगे, all pre-cleared student appeared for means, आपको पूछ रहेंगे वो लोग fail pass वाला, so माल लेते हैं कि mains में, अभी generally तो हमें पता है कि चार subject होता है, so माल लेते हैं कि just दो ही subject है, एक है reasoning, ठीक है, और एक है quant, ठीक है, just मैंने assume किया, for the simplification, कि आपको अच्छे से समाझ आजा है, कि mains में जितने लोग जा रहे थे, that is 2400 people are going to appear, उसमें से कुछ लोग, दो ही subject है mains में, कुछ लोग reasoning देते हैं, मतलब reasoning वाला भी होगा, और quant वाला भी होगा, ठीक है, अब ये जो मैंने circle बनाया है, this is for failure, ठीक है, कि जो fail हो जाते है mains में, वो यहाँ पे है, तो बांकी past वाले यहाँ पे होगे, past in mains को मैंने यहाँ पे बनाया हूँ, और ये failure का बना रहा हूँ, ठीक है, ये जो मैंने दोनों दिया है, और past में भी क्या होगा, दोनों के दोनों होगे, अब आप समझ यहाँ पे तपर, फेल उनली इन क्वांट, and some of the people are failing in both, and that is for example, माल लेते हैं कि, कितना, 12%, just assume कर रहा हूँ, number से हमें कोई मतलब नहीं है, just समझाना है, ठीक है, यहाँ तक data जो मैंने समझाया, आपको clear हुआ, यह जिस हम लोग ले रहे हैं, कि out of the people who have appeared in mains, some of them has passed the mains, ठीक है, तो वो select हो जाएंगे, selected for interview, अब यह fail हो गए, ठीक है, अच्छा, अब आप देखिए यहाँ पर, यह चीज मैं क्यों बता रहा हूँ, यहाँ पर अगर देखा जाए, तो मैं बोल सबता हूँ, कि जो mains वाले student थे, वो 2400 थे, इसी में से क्या होगा, कुछ failed होंगे, कुछ आपके past होंगे, ठीक है, तो देखो, past plus failed, is equal to what, mains वाले student, that is 2400, ओके, अच्छा, अब यहाँ से एक और कीज हमें समझते हैं, देखो, अगर मैं बोल दूँ, कि either, failed, in reasoning, और quant, तो इसका मतलब क्या होगा, कि यह पूरा का पूरा circle, ठीक है, बताइए, no, no, I don't bother about giving me the values, कि कितने लोग pass किये, कितने लोग fail किये, that is none of our concern, we are just looking at, कि हमें कैसे चीज़ों को निकालना है, ठीक है, वो चीज़ हम समझने की बोशिश करते है, वो ही आपका important भी होगा, तो इस चीज़ को थोड़ा सा आप लोग ज़्यादा ध्यान देजे, ठीक है, ओके, तो ये either failed in reasoning and quant वाला जो होगा, वो पूरा का पूरा आपका, ये हो जाएगा, ठीक है, so failed जब मैं आपको बोल रहा हूँ, तो failed में मेरे पास तीन चीज़े हैं, either only reasoning, only quant, and only this, past जब मैं बोल रहा हूँ आपको, तो past में basically क्या आएगा यहाँ पे, both past आएगा, so this is the difference that you have to remember, okay, so जब भी हम past, देखो, जब मैंने failure की बात की, तो failure किसी तरीके से भी हो सकता है, कि आप reasoning में fail करो, तभी भी आपका selection नहीं होगा, quant में fail करो, only quant में तभी भी नहीं होगा, और दोनों में fail करोगे, तो definitely नहीं होगा, ठीक है, so अगर मैं failure की बात करता हूँ, तो उसमें तीनों के तीनों आएगे, लेकिन जब मैं past की बात करता हूँ, तो आप ऐसा नहीं कर सकते हैं, कि only I will pass in reasoning, and I will clear, no, you have to pass in quant also, and both also, so दोनों में past होना पड़ेगा, so इसलिए यहाँ पर जो यह past in means है, this is representing what, both past, समझ आया कभी, अब मतलब यह बात समझ आई, सभी लोगों को, अच्छा, एक और चीज, एक और चीज, अगर हम लोग यहाँ तक, आप लोगों को clear हो गया है, मतलब यह तो मैं paid में, आपको मतलब बहुती details से बताता हूँ, बट यहाँ पर भी आज बताता हूँ, थोड़ा समझ आएक आच्छा से, एक चीज और देखो, at most one subject, failed in, failed in at most one subject, in means, ठीक है, मैंने आपको दी दिया, माल दो, ठीक है, मैंने आपको दिया, कि failed in, at most one subject in means, that is, for example, ठीक है, मैं जस्ट आपको, easy सा number ले रहा हूँ, यह true नहीं हो सकता है, कि 10%, 20%, जो भी होगा, मैं calculate नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि, so, माल लेते हैं, that is P, ठीक है, failed in at most one subject, in reasoning is P, okay, अच्छा, and, मैं आपको क्या क्या data, order दे रहा हूँ, थोड़ा ध्यान से देखना है, only quant में fail होने वाले, quant failed, मतलब Q failed, मतलब quant failed, ठीक है, that is for example, Q ले लेते हैं, and only reasoning failed, that is for example, माल लो, कि R मैं ले लेता हूँ, ठीक है, ये चीज़ मैंने ले लिया, और मैं आप से पूछता हूँ, कि आप मुझे बताइए, कि past in both कितना होगा, क्या आप लोग मुझे बता सकते हो, variable के terms में ले बताना, P, Q, R के terms में ले बताना, कि past in both क्या होगा, please मुझे बताइए, and this will be the last thing, that we will discuss here, SBIPO crash course वाले हैं, उनको ये कराए था, तो अगर आप लोग, अभी हो यहाँ पे, तो I think आप लोगों को याद होगा, quant reasoning वाला जो हमने किया था, yes, yes, I mean no, that is correct, बताइए, past in both क्या होगा, सूरजी सेहिंग, P minus Q plus R, okay, P minus Q plus R, okay, Q plus R minus P, Prashashak Pandai is saying, Resham is saying, Resham Kukreja is saying, P minus Q plus R, everyone is getting P minus Q plus R, very good, जिनका भी P minus Q plus R आ रहा है, that is, मतलब bracket में Q plus R आ रहा है, that is correct, देखो Q, समझते हैं थोड़ा इसको, जिनको नहीं समझ आ रहा है, कि how we have to proceed, so, थोड़ा समझो यहाँ पे, हमने क्या बोला है आपको, statement जो मैंने आपको दी है, वो statement क्या है, उसको थोड़ा carefully देखेगा, ठीक है, मैंने आपको बोला है, कि failed in at most one subject, मतलब maximum से maximum, एक subject में ही आप fail हो सकते हो, so, यह जो P है, इस P के अंदर क्या के आएगा, अब वो हम पहले देख लें एक बार, तो हम क्या बोल रहे हैं, कि आप एक ही subject में maximum fail हो सकते हो, तो क्या हो सकता है, कि either you will fail in reasoning, ठीक है, fail in only reasoning, ठीक है, plus, either you can fail in only quant, ठीक है, or you can say, कि देखो, at most है ना, at most है, इसका मतलब एक ही subject में failure हो सकता है, तो मतलब minimum तो कितना भी हो सकता है, minimum कितना हो सकता है, कि आप दोनों में fail हो जाओ, दोनों में fail हो जाने का मतलब क्या है, बताओ, sorry, मतलब, किसी में भी fail ना हो, sorry, ठीक है, क्योंकि दोनों वाले fail अगर लेंगे तो आपको दो subject आ जाएगा मैं ये बोल रहा हूँ कि अगर मैं at most one subject में failure की बात कर रहा हूँ तो at most का मतलब क्या है कि maximum से maximum आप एक ही subject में fail हो सकते हो इसका मतलब क्या होगा क्या बताओ एक-एक subject का तो मैंने बात कर लिया कि failed in only reasoning, failed in only quant plus क्या होगा past in both क्या होगा past in both का मतलब क्या हुआ कि आपने zero failure तो at most one के अंदर zero भी तो आएगा न कि zero failure या तो एक failure so zero failure का मतलब क्या है कि आप दोनों subject में pass हो गए हो ठीक है तब ही आपको zero failure का tag मिलेगा otherwise अगर आप कोई भी एक subject में fail हो जाओगे तो आपको failure ही बोला जाएगा ठीक है ना मतलब यहां आपको उस तरह से नहीं बोल रहा हूँ समझाने के देश्टी से बोल रहा हूँ so I have यह मुझे दिया हूँ है कि this is r this is q यह मुझे निकालना था so this is past in both तो क्या होगा बताओ क्या मैं बोल सकता हूँ कि इस r को उस तरफ ले जाओ q को उस तरफ ले जाओ so past in both will be what that will be p minus q plus r clear वा सभी लोगों को अच्छा एक और interesting मैं आपको पूरा basic से बता रहा हूँ हमने वहाँ पे question discuss किया था but question वहाँ पे अभी नहीं discuss कर सकते है so मैं just आपको idea बता देता हूँ कि how we have to basically proceed and think about these type of questions अच्छा एक और question दें इसका अगर आप लोगों को interest आ रहा है तो yes at most means होता है less than equal to 1 तो less than equal to 1 में क्या आ सकता है आपका 0 भी आ सकता है 1 भी आ सकता है clear next question जो आपका है थोड़ा देखिएगा ठीक है इसका आप लोग I think notes बना रहे होंगे अंदा video will be available so don't worry आपको इसका video जरूर मिलेगा कर वो paid वाली class थी तो इसलिए हमने उसको नहीं दिया था तो but इसका जरूर मिलेगा आपको now the next question is next question में आपको मैं दे रहा हूँ कि failed in quant देखना मेरा language देखना क्या क्या लिख रहा हूँ failed in quant is q1 okay failed in only reasoning is r1 okay mains appeared is m1 then find past in both कितना होगा बता हूँ कर सकते हैं आप लोग I know you guys can do it जल्दी से आंसर बताइए m minus q1 m1 है वो ठीक है या m1 minus q1 plus r1 very good क्यों देखो कैसे बता सकते हैं इसका अंसर अगर आप लोगों को अभी तक पूरा सारा clear है तो this is very easy again we'll say कि देखो mains clear वाले ये student थे की ने तो ये मुझे m1 दिया हूँ है ठीक है so m1 जो था m1 के अंदर ही तो क्या होगा का मुझे failure का दे दिया उसने q1 तो इसका मतलब जो failure थे ये दोनों का sum होता है न ठीक है इन दोनों का sum करूंगा तो मुझे total failure पता चल जाएगा so that is q1 plus r1 so if total is m1 उसमें से q1 plus r1 is failure then what is p p will be m1 minus q1 plus r1 ठीक है so ये मैंने पूरा generalized way में आपको बताया है जिसी की questions अगर आएंगे देखो आप इसमें वो आपको ऐसा भी दे सकता था कि ये आपको past in both दे देता ठीक है आपको पूछता कि आप बताईए for example only reasoning वाला बताईए ठीक है मतलब कोई भी इसमें से एक variable आपको कम करके पूछ सकता है बट किस तरह से करना है वो just मैंने आपको overview दे दिया और इसको याद रखीगा तो आप लोग exam में अगर आता है in case तो आप लोग कर पाऊगे ठीक आपको वेंडाग्राम से डर ही नहीं लगेगा आगे चले थ्री वेंडाग्राम पे चलें मज़ा आ रहा है सभी लोगों को बताओ अगर मज़ा आ रहा है तो please like वगएरा कर दीजा पहली बार मैं ऐसा बोल रहा हूँ प्रशाषक basically I said कि total जो mains clear वाले student है mains cleared वाले student जो है वो आपके कितने है 24 सुख ठीक है इस इस not mains appeared sorry इस is mains cleared वाले student sorry mains appeared EP here sorry mains appear weil student जो है वो M1 है ठीक है मैं प्रशाषक आपिएर वाले student जो है वो M1 है उसमें से क्या होगा जो भी appear होंगे कुछ तो fail हो जाएंगे ठीक है कुछ failure वाले student होंगे कुछ pass वाले student होंगे और pass का मतलब क्या होता है both pass होता है so अगर both pass का मतलब यह है और failure में क्या-क्या आएगा तो only reasoning, only quant and both अब वो मुझे बोल रहा है कि failure in quant failure in quant मतलब उसने ये पूरा का पूरा circle दे दिया this circle is given to me as q1 and also failure in only reasoning that is r1 की value दे दी तो इसका मतलब मुझे पूरा का पूरा failure का circle नहीं दे दिया उसने so पूरा अगर failure का circle वो मुझे दे देता है so मैं क्या बोलूँगा यहाँ पर बताओ कि ये total जो है this total part is q1 plus r1 so ये failed student थे total आपके m1 student थे m1 में से क्या हुआ q1 plus r1 जो है वो fail कर गया तो बाकि student यहां गए होंगे pass वाले तो वो कैसे निकालोगे आप total में से आप क्या करो q1 plus r1 को minus कर दो समझाया चलिए so ये इसका concept था मैं आपको समझाने के लिए just this is a meme so सबसे अच्छा जो venn diagram आपको समझा सकता है वो यही है ठीक है three venn diagram वाला देखे this is three venn diagram ठीक है ना देखो इस वाले में क्या होता है ये गाना आप लोगों ने सभी लोगों ने सुना होगा है ना कि छुपाना में भी नहीं आता है ठीक है जताना में भी नहीं आता है और बताने में भी नहीं आता है ठीक है so basically मेरे पास ये three venn diagram है ठीक है तो ये three venn diagram कुछ इस तरह से दिखेगा हमेशा आपको और इसको मैं इधर कोने में रहने देता हूँ जिसे कि आप लोगों को पढ़ने में थोड़ा मन लगेगा और ये सब चीजे करके ये आप लोगों को पढ़ने में मन लगता है this I have already seen यूकि जब मैं train में travel कर रहा था तो उसकी जब मैंने video डाली तो उसमें 7000 view है but अभी जब पढ़ाता हूँ तो उसमें 1000 view आते है तो इसलिए मैंने थोड़ा सोचा कि थोड़ा आज थोड़ा changes किये जाए ठीक है so this is the three circle three circles will be like this ठीक है so ये three circle हो गया now for example this is I am saying कि this is छुपाना वाला ठीक है this is जताना वाला और this is बताना वाला ठीक है now ये तो पता ही है सबको कि ये नहीं आता वाला portion होगा now आप सोचिए यहाँ पर थोड़ा समझते हैं ठीक है ये जो है इसको one बोला इसको two बोला इसको three बोला ठीक है this is four this is five this is six and this is seven ओके so देखो अब हम लोग one two three four five पहले मैं आपको area बता देता हूँ कि अलग-अलग area जो है वो क्या represent करता है ठीक है so पहले हम उसको देखते है और ये तो हमारा base है ठीक है इस base को हम लोग थोड़ा सा छोटा करके रख देते हैं because this is going to help us this is our lord okay so let's start so इसको छोटा-छोटा से करके रख देते हैं because this is very important इससे आप लोगों का मन लगा रहेगा ठीक है so one पहला जो है आपका हमारे पास one है one क्या बोल रहा है two क्या represent करता है three क्या represent करता है four क्या represent करता है five क्या represent करता है six and seven okay ये क्या represent कर रहा है तो one में अगर आप देखोगे तो one में ये वाला portion है इसके साथ कोई भी common नहीं है ना जताना वाला है ना बताने वाला है कोई भी नहीं है ठीक है so मतलब he वो बस छुपाता ही रहता है so he is only छुपाना ठीक है now अगर मैं two की बात करूँ तो ये बस जताता ही रहता है ठीक है अगर three की बात करता है तो ये बस बताता ही रहता है ठीक है so this is only छुपाना this is only जताना और this is only बताना now अगर मैं four की बात करूँ क्योंकि ये सारे जो portion थे ना ये only वाला पाट है इसमें किसी का भी common नहीं आ रहा है, ठीक है, so, जैसे अगर इसको चाई, coffee और ये आपका कुछ और ले लो, ठीक है, so, ये क्या हो जाएगा, only coffee, this is only tea, and this is only whiskey, ठीक है, जो भी, so, four की अगर बात करें, तो four हमें क्या बता रहे, देखो, four जो है, वो किसमें common है, चुपाने वाला भी है, और जताने वाला भी है, ठीक है, मतलब, he is not the ideal person, अभी तक वो ideal person नहीं बना है, ठीक है, so, ये क्या हो जाएगा, कि only चुपाना, and बताना, क्योंकि इसमें क्या है, बताना, सॉरी, बताना बोल रहा है, जताना, ठीक है, जताना वाला portion है, ये, इसमें बताने वाला नहीं है, ये, कोई भी इसको, ठीक है, so, this is जताना वाला portion, चाए, कॉफी, काड़ा, चलिये, so, छुपाना ये, जताना वाला, four हो गया, only वाला part, क्योंकि only क्यों बोल रहा है, क्योंकि हम ये, ये वाला, जो बताने वाला circle है, इसको use नहीं कर रहा है, अच्छा, what is five representing, आप लोग बताएगे जल्दी से, five क्या represent कर रहा है, तो ये छुपाता भी है, और ये बताता भी है, लेकिन जताता नहीं है, so, only, and, बताना, right, अच्छा, six आपका क्या बताएगा, six जो है, जताता भी है, बताता भी है, बट चुपाता नहीं है, ठीक है, so, only, जताना, and, बताना, but, this is the only person, who is the lover, ठीक है, अब seven क्या बताता है, तो नहीं आता बताता है, मझे, ठीक है, क्योंकि ये क्या करता है, he is, छुपाना भी है इसको, ठीक है, प्लस, जताना भी है इसको प्लस, बताना भी है इसको ठीक है, तो ये सारा आपका अलग-अलग portion जो है, इसके basis पर हमने किया मदा आया, कभी भूलो के नहीं आप मतलब इसको ठीक है, बताए ठीक है न, सभी लोगों को समझ आ गया अब हम लोग जो है, इसके questions करते हैं ठीक है, ये सो हमें हो गया, अच्छा दो चीज़े यहां पे भी है, कि कुछ-कुछ trait हो सकते हैं, अलग-अलग type के lovers होते हैं ठीक है, कुछ traits की बात करते है तो ये तो हो गया only वाले parts ये दो trait वाले हैं, exactly two traits ठीक है, मतलब या तो वो तीनों मेंसे दो ही चीज़े कर सकता है but, perfect lover बने के लिए तीनों आपको करने पड़ेंगे, है ना, तीनों आपको करने पड़ेंगे, so, अगर दो करोगे, तो exactly two traits, मतलब either आप तीनों चीज़ों मेंसे कोई दो ही कर सकते हो, ठीक है, और ये क्या है exactly one trait ठीक है, और जब तीनों trait मिलते हैं तब ही इनका जनम होता है, this is exactly three ठीक है समझा है, तो इसका अलग भी नाम है, मतलब four plus five plus six, this combined, अगर मैं इन तिनों को plus कर दूँ तो ये तीनों मुझे क्या बताएंगे, exactly two traits मतलब कि बस दो ही trait वाले तो इसमें देखो न, ये बस दो ही चीज़ों को common लेके चल रहा है, ये भी दो ही लोगों common लेके चल रहा है, और ये भी दो ही चीज़ों को common लेके चल रहा है, exactly three की अगर बात करें तो यही होगा 7 होगा only so this is 7 only 7 is representing exactly 3 exactly 2 में क्या होगा यह दोनों हो जाएगा और 1 plus 2 plus 3 अगर करेंगे तो exactly 1 trade हो जाएगा ठीक है हाँ मैं अभी बता रहा हूँ 5 plus 7 पर बताता हूँ exactly 2 वाला पार्ट समझा गया अच्छा आप इसमें एक चीज़ देखिए कि 5 plus 7 जो है जैसे मीनू ने पूछा again you can ask 6 plus 7 क्या represent करता है और 4 plus 7 क्या represent करता है ठीक है तो देखो मैंने जो language लिखा है this language is very important 4 जो आपको लिखा था मैंने 4 में क्या लिखा था मैंने कि only छुपाना है जताना लेकिन जब मैं 4 और 7 को मिला दूँगा तो क्या होगा कि पूरा का पूरा जता भी रहा है और पूरा का पूरा छुपा भी रहा है so this is छुपाना plus जताना इसमें only word हम लोग यूज नहीं करेंगे ठीक है यह क्या होगा plus बताना ठीक है और यह जताना plus बताना समझ आया सभी लोगों को so this is like यहाँ पर only word यूज नहीं होगा तब क्या होगा 5 plus 7 दोनों आ जाएगा लेकिन अगर only word यूज करेंगे तो क्या हो जाएगा alone ये वाला part बत जाएगा सभी लोगों को समझ आया की नहीं बताईए clear okay now एक और चीज है उसको भी देख लेते हैं at least और at most करके भी आप लोग question पूछा जाता है so at least two traits इसका मतलब क्या होगा at least two traits का मतलब क्या है या फिर at least one trait का मतलब क्या है because इसमें भी लोग confused होते है trait मतलब character 6 हो गया इस तरह से so at least two traits के अगर मैं बात करें तो क्या क्या है यहाँ पर आजाएगा बताओ 2 मतलब कम से कम minimum 2 तो हो नहीं चाहिए 2 अगर होगा तो 4 plus 5 plus 6 तो हो गई so 4 plus 5 plus 6 और last में क्या हो जाएगा 7 भी हो जाएगा क्योंकि 3 भी हो जाएगा ठीक है at least one trait अगर बोलेगा तो क्या होगा तो 1 भी होगा 2 भी होगा 3 भी होगा 4 भी होगा 5 भी होगा 6 भी होगा और 7 भी हो जाएगा समझा है no Iman 7 will also come na because we are talking about at least 2 not exactly 2 exactly 2 में क्या होता है exactly 2 में 4 plus 5 plus 6 होता है ठीक है exactly one trait में क्या होता है 1 plus 2 plus 3 होता है so 4, 5, 6 and 7 भी होगा ठीक है all या फिर yeah correct so यह हो गया और at least one trait अगर बोलता है तो सारा का सारा आ जाता है तो इसलिए जो आप लोग देखोगे कई बार आपको na question में यह दिया जाता है कि there are total thousand students in a town okay and at least one of them is preferring this chai, coffee and carha ठीक है तो इसका मतलब क्या है कि सभी लोग जो है कोई ना कोई कुछ पी रहे है तो इसलिए at least word जो अगर बोल देता है इसका मतलब आपको neither वहाँ पे zero हो जाएगा ठीक है इसी में अगर मैं आपसे पूछूँ कि what is at most one at most one में क्या आएगा माल लो कि कुछ neither वाला portion भी है ठीक है neither वाले को मैं माल देता हूँ 8 बोल देता हूँ जो बाहर है कुछ लोग जिसको जताना भी नहीं आता है बताना भी नहीं आता है और चुपाना भी नहीं आता है वो यहाँ पे आता है ठीक है neither वाले यह लोग है so अगर यह neither वाला लोग है और मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि at most one बता है यह तो क्या होगा बताओ maximum से maximum एक ही हो सकता है so in that case your answer will be 1 plus 2 plus 3 and then 8 will also come 8 भी आ जाएगा समझाया at most one की बात कर रहे है तो 1, 2, 3 और 8 भी आ जाएगा clear हुआ अच्छा at most 2 अगर मैं बात करूँ तो क्या होगा that will be 1 plus 2 plus 3 plus 8 तो था ही at most one में इस बार दो वाले को भी लेना पड़ेगा तो 4 plus 5 plus 6 भी हो जाएगा ठीक है तो यहां से देखो एक चीज मुझे क्या पता चली ठीक है यह सब मैं आपको क्यूँ बता रहा हूँ जिससे कि ना अगर मैं आपको total देता हूँ देखना अभी हमने यह सारी चीज़े कर ली माल लो कि मैं total बोलता हूँ कि यह जो total है neither को मिला के this total is thousand at most two में क्या होगा यह मैंने बोल गया कि 750 है और मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि आप मुझे बताइए कि all छुपाना जो है जताना भी और बताना भी है वो total कितना होगा मतलब यह जो all three वाला पार्ट है यह कितना होगा क्या आप बता सकते हो yes क्योंकि total आपके पास 1000 था at most two में सारे आजाते हैं बस seven नहीं आता है so just subtract it the answer will be what 250 समझा है तो इस तरह से आपको बोल सकता है similarly अगर मैं at least one देके आपको पूछूँ कि eight क्या होगा तो वो भी आप बता सकते हो क्योंकि इसमें one से लेके seven तक हो चुका है eight बचा हुआ था तो eight भी हम लोग बता सकते है clear हुआ 350 सूरज क्या कर रहे हो सूरज 350 250 ना चलिए very good now एक last concept है उसके बाद हम लोग एक question करता है and then we'll end the session ठीक है so keeping this as our base again okay so this is the last concept that will be required so देखो ये पहला है आपका ये दूसरा है और ये तीसरा है so अब हम लोग जो है इससे आगे बढ़ता है क्योंकि life में इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़े है so this is coffee tea and kaढ़ा ठीक है अब देखो x y z ठीक है x, y और z ले लिया मैंने this is a, b, c और इसको m बोल देता हूँ ठीक है मैंने अलग-अलग जो है marking कर दिया x, y, z अच्छा what is x plus y plus z is it exactly 1 yes ठीक है a plus b plus c क्या बताता है exactly 2 अच्छा और m क्या बताता है exactly 3 right अच्छा अब देखो इसी circle को ना मैं थोड़ा सा अलग-अलग करके बना रहा हूँ चीजे सोचना मैं जिस देखो area वही बना रहा हूँ ठीक है area वही बना रहा हूँ जिस आप देखना ये भी circle है और ये circle है मतलब इनको मैं पहले तो combine थे ना मैंने अलग-अलग कर दिया and let's say मैं आपको समझाने के बोल रहा हूँ कि this is C this is T and this is K okay total so again this is also C this is T and this is K okay अच्छा अब बताएए मुझे कि C के अंदर क्या-क्या चीज़े आएंगी तो X plus A plus B plus M okay so X is X plus A plus B plus M okay now यह जो coffee T वाला था उसके अंदर क्या-क्या होगा तो A plus Y plus M plus C अच्छा and कारह के अंदर क्या होगा तो B plus M plus C plus Z यहां तक सभी लोगों को समझा आता है मैंने just क्या-क्या इसको थोड़ा separate करके यहां पे लिख दिया है okay अच्छा अब देखिए मैं बोल रहा हूँ आपको कि total total जो students है ठीक है total students को मैंने बोला T total student is T and this is the last concept इसको बहुत अच्छे से देखिएगा तो तुरंत आपका हो जाएगा otherwise problem होगी आपको ठीक है देखिए total student को मैंने T माना है ठीक है अच्छा तो अगर total T है तो आप सोचिए यहां पे क्या होगा T can be written as exactly 1 plus exactly 2 plus exactly 3 क्योंकि देखिए T जो है T के अंदर क्या आएगा A plus B plus C भी आएगा मतलब सॉरी A plus B plus C ने पहले X plus Y plus Z लिखता हूँ X plus Y plus Z और ये क्या है A plus B plus C है और exactly 3 वाला क्या है M है यही था so exactly 1 जो है उसको हमने क्या बोला कि X plus Y plus Z हो जाएगा exactly 2 ये है और exactly 3 है और इन तीनों को सब को add करेंगे तो सारा का सारा मिल जाएगा कि नी total student ठीक है मैंने neither को 0 लिया है बाहर में कुछ नहीं है ठीक है जस्थोड़ी दिर के समझता है so T जो था that is the total is equal to this अच्छा अब देखिए थोड़ा समझ ना मैं इस बार क्या कर रहा हूँ थोड़ा अच्छा इसको T1 ले लेता है तो आप लोग कुछ बता सकते हैं मुझे क्या ये ऐसा नहीं आएगा X plus Y plus Z plus 2 times of A plus B plus C plus 3 times of M क्या ये आएगा बताइए ठीक है मैंने क्या क्या है just separate करके इस तरह से लिख दिया है और separate को अगर मैं तीनों को फिर से add करना चाहूँ तो मिरे पास क्या आएगा X, Y और Z ठीक है तो X, Y, Z को मैंने एक जगह लिख दिया हूँ A यहाँ पे भी है A यहाँ पे भी है तो 2A, 2B, 2C so 2A, 2B, 2C और M, M और M so यहाँ पे 3M ये चीज़ सबको समझ आई right now what is this this is exactly 1 ठीक है plus 2 times of exactly 2 plus 3 times of exactly 3 बोल सकते है so I want you to note this इस चीज़ को आप note करके रखिए क्योंकि अभी थोड़ी दिर बात हम questions को use करने वाले हैं कि हमारे पास जब भी होगा कि जो total student है total student को हम लोग क्या बोल सकते है exactly 1 plus exactly 2 plus exactly 3 इन तीनों का सम करोगो तो आपको total student मिल जाता है लेकिन वही अगर मैं सबका individual को add करो मतलब जो c था t था और ये जो k था सबका individual को अगर मैं add करता हूँ तो क्या होता है exactly 1 एक ही बार आता है ठीक है one times ही आता है but exactly 2 जो है वो दो बार आ जाता है exactly 3 तीन बार आ जाता है समझाती है सबको बात है ठीक है now why this is important अभी मैं थोड़ी दिर्व में explain करूँगा ठीक है हम question देखते है तब आपको और clear होगा यहाँ अगर clear है तो मैं question पे चलता हूँ and that will be the last question of today's session और जो बाकी मैं आपको बोल रहा हूँ कि एक single Venn diagram में सब कर लेंगे वो किसी और दिन बता होगा ठीक है आज क्योंकि काफी लंबा होगा इतना आप लोग digest कीजिए then हम लोग next करेंगे ठीक है okay now question को देखते हैं हम लोग देखे this is the question अच्छा यह तो बता दिया था यह question है आपका ठीक है इसका answer बताईए and with this we'll end the session ठीक है और मैं एक बर second puzzle जो है वो फिर से बता दूँगा जिससे कि आप लोगों को clear हो जाए no no that is incorrect I'll tell you subhan अभी जो मैंने चीज़ बताईए उस चीज़ को exactly use कीज़े you'll get the answer see मैं बता रहा हूँ ठीक है at a certain school each of 160 students take at least one of the three classes so can I say P plus Q plus R where P is what exactly 1 exactly 2 and exactly 3 जो total student था total student को हम लोग क्या लिख सकते थे exactly 1, exactly 2 and exactly 3 का sum so P plus Q plus R that is equal to 160 अच्छा now three classes available are English, Hindi and Spanish now English में कितने लोग पढ़ते हैं तो 54 हिंदी में कितने लोग पढ़ते हैं तो 86 and 61 students study the Spanish so अगर तीनों को मैं एड़ करूँ इंडिविजुली तीनों को अगर आप इंडिविजुली आड़ करूँ तो आपके पास कितना आएगा this is 54 54, say इस में से 6 दे दो तो this is 6140 and then this will be how much 61, right so P plus 2Q 2Q plus 3R इसको directly लिख दे दो 54 plus 86 plus 61 क्योंकि आपको सम लिख दूँगा तो maybe आपको problem हो जाए ठीक है so P plus 2Q plus 3R अभी हमने दिखा था कि exactly 1 वाला एक ही time होता है exactly 2 वाला जो है वो दो बार हो जाएग और exactly 3 जो है वो 3 times हो जाता है now they have given कि if 8 student take all the 3 classes Q कितना हो जाएगा 155 हो जाएगा sorry 152 हो जाएगा so 1 P plus Q is 152 यहां तक किसी को doubt बताइए पहले पहले यहां तक बताइए मुझे तभी मैं आगे बढ़ता हूँ because फिर बाद में मिरे को explain करना पड़ जाएगा otherwise ठीक है so P plus Q is 152 now यहां पे भी अगर same चीज मैं R की वैलू पुट कर दूँ तो this will be what 24 है ना so 24 उस तरफ कर दोगे तो आपके पास क्या बचेगा P plus Q P plus 2Q is equal to 24 अगर इस तरह माइनस कर देंगे तो 30 हो जाएगा 30 से इसको add करेंगे तो it will be 177 okay so P plus Q is 152 P plus 2Q is 177 they are asking exactly 2 बताएगे exactly 2 का मतलब क्या है Q की value बता रहा है पूछ रहा है मुझसे so this is equation 1 this is equation 2 now if I subtract 1 from 2 2 minus 1 अगर करता हो तो P से P cancel हो जाएगा 2Q minus Q is what Q this is equal to this minus this what is this 25 so answer is 25 clear हुआ सभी लोगों को 120 क्या बता रहे हो 120, 153 कुछ भी कुछ भी बता रहे हो at least 2 नहीं पूछ रहे है न वो लोग मैं exactly 2 पूछ रहा हूँ आथ लोगों से तो अभी इसके लिए मैंने इतना time जो लगाया वो exactly 1, exactly 2 वाला इसकीज के लिए ठीक है कि अगर इस तरह से question आता है तो आप लोग कर पाओ ठीक है कर दो आप लोगों से